नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel job information में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी खबर लेकर के आए हैं, बहुत ही बड़ी न्यूज़ है और झारखंड के विद्यार्थियों के लिए तो बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका आ गया दोस्तों कि दस हज़ार जो है क्लर्क की पदों पर बहाली होने वाली है झारखंड में और इसकी जो है मंजूरी दे दी गई है सरकार द्वारा दोस्तों। जी हाँ, सरकार द्वारा जो है मंजूरी दे दी गई है और तीस जनवरी तक एकदम पूरा लास्ट अंतिम मांगा है कि इसका ब्यौरा जो है आरक्षण रोस्टर का जो पूरा ब्यौरा मांगा है तीस जनवरी तक और तीस जनवरी तक आप लोगों का जो वैकेंसी आ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों चैनल में आप लोग बने रहें, वीडियो में आप लोग बने रहें दोस्तों और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है दोस्तों जो हम आप आपके पास सबसे पहले पहुँचा रहे हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों ऐसे लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट के लिए दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। ठीक है, वीडियो में आप लोग बने रहें, सारा डिटेल हम लोग देखते हैं दोस्तों। और जैसे कि पहले ही बोले हैं दोस्तों कि ट्वेल्थ पास इसमें होना चाहिए। जी हाँ, क्लर्क ग्रेड थ्री तृतीय वर्ग के लिए जो है दोस्तों ट्वेल्थ पास ही काफ़ी है, तो मैं इंटर वाले जो है सब भर सकते हैं इस फॉर्म को। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम लोग पूरा न्यूज़ देखते हैं डिटेल में क्या है यह वैकेंसी। तो देखिए झारखंड सरकार की तरफ से जो है सरकारी नौकरी आ रही है। ठीक है, सरकारी नौकरी जॉब झारखंड माध्यमिक उच्च स्तर माध्यमिक एवं अन्य विद्यालय सहित स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के तमाम कार्यालय में पहली बार तृतीय श्रेणी रिक्त पदों पर नियुक्ति होगी। इनमें जो है प्रखंड से लेकर प्रमंडल स्तर तक कार्यालय शामिल है। शिक्षा सचिव राहुल शर्मा ने सभी प्रमंडल सभी प्रमंडलों के क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक, ठीक है, आर डी डी ई से 30 जनवरी तक, देखिए साफ साफ लिखा है 30 जनवरी तक आरक्षण रोस्टर क्लियर कर रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा है। उन्होंने सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक को अपने अपने प्रमंडल के अंतर्गत आने वाले सभी विद्यालयों व कार्यालयों के रिक्त पदों की जो है जानकारी निर्धारित फॉर्मेट देने के लिए कहा है। तो 30 जनवरी तक दोस्तों इसका पूरा मांगा है, 30 जनवरी तक हो सकता है आपका वैकेंसी आ जाए। ठीक है, या तो फिर फरवरी के फर्स्ट सप्ताह में आप लोगों का जो है वैकेंसी आने की चांसेस है। तो देखिए दोस्तों रिक्त रिक्तियाँ मिलने के बाद नियुक्ति की जो अधियाचना है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। ठीक है, माध्यमिक व उच्च स्तर माध्यमिक स्कूलों के अलावा जिन कार्यालयों के रिक्त पदों की जानकारी मांगी गई है उनमें क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी, जिला विद्यालय निरीक्षक, उप जिला शिक्षा अधीक्षक, क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, डायट शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान आदि शामिल है। बताया जाता है कि इन विद्यालयों व कार्यालयों में तृतीय श्रेणी के लगभग दस हज़ार पद रिक्त हैं। इनमें कई वर्षों से नियुक्ति नहीं हो पाई है। तो बता दोस्तों एक और बता देते हैं कि दोस्तों यह जो है श्रेणी तृतीय श्रेणी के पदों में लिपिक या क्लर्क सफाई कर्मी आदि पदों पर नियुक्ति की जानकारी है। खास बात यह है कि राज्य बनने के बाद पहली बार सहकारी सरकारी स्कूलों में जो है प्लस टू स्कूलों में क्लर्क की नियुक्ति होगी। हाई स्कूलों में एक और प्लस टू स्कूल लिपिक के पदों लिपिक के दो पद होते हैं, ठीक है। पद रिक्ति के, पद रिक्त होने के कारण शिक्षक कर दी जाती है प्रतिनियुक्ति, ठीक है। तो देखिए पद रिक्त होने के कारण जो है शिक्षक ही प्रतिनियुक्ति कर दिए जाते हैं। तो अब दोस्तों इसका जो है निकाला जा रहा है वैकेंसी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग में इन कार्यालयों में तृतीय श्रेणी के पद रिक्त होने से कई बार शिक्षकों की वहां प्रतिनियुक्ति कर दी जाती है। समय समय पर शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति पद रिक्त किए जाने के निर्देशक के बावजूद शिक्षक इन कार्यालय में प्रतिनियुक्ति रहते हैं। इससे संबंधित स्कूल का पाठन पाठन जो प्रभावित होता है। रिक्त पदों पर नियुक्ति होने से शिक्षकों की वहाँ प्रतिनियुक्ति नहीं हो सकेगी। तो दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया खबर है दोस्तों आप लोगों के लिए, ठीक है।